नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, आज ये वीडियो आपके लिए खास होने वाला है। आज मैं आपको बताऊंगा कि आपकी अपने हाथों की लकीरों में वो खास कौन से साइन हैं जो बताएंगे कि आपको कब और किस उम्र में मिलने वाला है खूब धन और ऐश्वर्य और आपको होने वाली है एक शानदार वैभव की प्राप्ति। अब ये बात आती है, ज़्यादातर लोग सोचते हैं कि हमें कौन सा हाथ देखना चाहिए। कुछ लोग कहते हैं कि दोनों हाथ भगवान ने दिए हैं तो दोनों हाथों में से कहीं पे भी रेखाएं या चिन्ह मिले तो आप उसको देख सकते हैं, वो आपके जीवन में जो है प्रभाव देंगे। कुछ लोग कहते हैं, और आपने यूट्यूब में भी सुना होगा कि जो पुरुष हैं, बच्चे हैं, उनके राइट हैंड को देखा जाता है और जो महिलाएं हैं, बच्चियां हैं, उनके लेफ्ट हैंड को देखा जाता है। लेकिन इसका आधार क्या है? आधार है हमारा सामुद्रिक विज्ञान, जिस विज्ञान की वजह से हमारी हस्तरेखा ईजाद हुई है। हम हस्तरेखा को पढ़ते हैं, उसमें स्पष्ट लिखा हुआ है, अथातो संप्रवक्ष्यामि हस्तरेखा विचारणम दक्षिणे पुरुषसम ज्ञेयम वामे वामाकरम शुभम। मानी हस्तरेखा विशेषज्ञ को समुद्र शास्त्र आज्ञा कर रहा है। इसका अर्थ है इस श्लोक का कि अब आगे हम हस्तरेखा विचार वर्णन करेंगे, सो सुनो, दाहिने हाथ में पुरुष के लक्षण देखना और बाएं हाथ को देखकर स्त्री के लक्षण कहना और हाथ की रेखाओं से संपूर्ण शुभाशुभ फल कथन करना। ये आज्ञा दी गई है सामुद्रिक विज्ञान में, जो हमारा वास्तविक विज्ञान है। समय नहीं गंवाएंगे, सीधा चलते हैं और आप भी अपनी हथेली को देखें। कुछ लक्षण बता रहा हूं और निश्चित तौर पे अगर आपकी हथेली में ये लक्षण हैं तो ये काम करेंगे। अब जिसकी हथेली में ये लक्षण है मुझे कमेंट जरूर करें और क्या फल उसका मिल रहा है ये भी जरूर बताएं। देखिएगा ध्यान से, पहला लक्षण, यदि आपकी हथेली में मस्तिष्क रेखा इस प्रकार से कर्व लेके आ रही हो, घूम रही हो चंद्र पर्वत की तरफ, ठीक है ना, और कनिष्ठा जो उंगली है ये वाली, ये चौकोर न होकर इस प्रकार से शार्प हो, ठीक है ना, नुकीली जिसको कहते हैं, और आपका बृहस्पति का पर्वत पुष्ट और सुंदर हो, जैसे इस हाथ में है ना, ये बृहस्पति का पर्वत जो है उठा हुआ है, ठीक है ना।
और कहीं ना कहीं इसमें ये वाली जो रेखा है ये दो भागों में विभक्त हो रही हो तो इसके गुण और बढ़ जाते हैं। ये एक प्रकार का राजयोग है, ठीक है ना, समझ गए होंगे आप। जब बृहस्पति की जो माइंड लाइन इस प्रकार से चंद्रमा की ओर कर्व ले रही हो, इस ये दो भागों में अगर बढ़ जाए तो बहुत अच्छी है। ये जो कनिष्ठिका आपकी उंगली है ये शार्प है, नुकली है, और बृहस्पति का पर्वत आपका जुपिटर का माउंट जो है पुष्ट है, सुंदर है, तो ये बहुत अच्छा राजयोग आपके जीवन में है। ये आपको अतुलनीय बुद्धि की क्षमता देता है, एक अच्छा जीनियस माइंड देता है, आप फैसले अच्छे कर सकते हैं, आप चीज़ों को जल्दी सीख जाते हैं। और आप वो हैं जब सब लोग अगर परेशान हो जाएं, आप परेशान नहीं होते हैं और आप कहते हैं कि हम भी बना देंगे यार, हम भी इस सिचुएशन से निकल जाएंगे यार। इस बौद्धिक क्षमता के साथ साथ आप जब भी आगे बढ़ते हैं तो आप जो भी कार्य कर रहे हैं, चाहे आप आईएएस की तैयारी कर रहे हैं, आई आईपीएस की तैयारी कर रहे हैं, या किसी बड़ी प्रतियोगिता की तैयारी कर रहे हैं, या आप बिजनेस कर रहे हैं, आप उसमें सफल होते ही होते हैं, चाहे जॉब हो या बिजनेस हो। और ज़्यादातर ऐसे जातक 26 से 28वें वर्ष में ही सफलता की सीढ़ियां चढ़ना शुरू कर लेते हैं और धन बड़ी मात्रा में अर्जित करना शुरू कर लेते हैं। ऐसे लोग बहुत बड़े भाग्यशाली होते हैं, ठीक है ना। दूसरा लक्षण मैं बता रहा हूं, इनमें से कोई भी लक्षण आपके हाथ में हो, ये आपका अंगूठा है, ठीक। अगर आपका अंगूठे में ये पौरवा तो सबका रहता है और उसके अलावा जो है तीन पौरवे हों, इस प्रकार से दो लकीरें हों जैसे इस अंगूठे में है, और ये एक्यूरेट है, एक्चुअल चीजें मैं बता रहा हूं आपको, 0.1% भी किंतु परंतु नहीं है इसमें। जो मैंने आज तक हथेली का विश्लेषण किया है उस हिसाब से आपको मैं बताता हूं। इसमें तीन पौरवे हों, स्पष्ट हों, साफ हों, ये बताता है कि आपको बहुत जल्दी ही बहुत बड़ी तरक्की मिलने वाली है। धन है, प्रतिष्ठा है, मान सम्मान है, सभी चीज़ों में ये चीज़ बढ़ोतरी को दिखाता है। और ऐसे लोग आप देखेंगे तो जब इनका समय आता है ये निर्धन नहीं रहते हैं, गरीब नहीं होते हैं। अगर आपकी हथेली में बन रहे हैं ये लक्षण तो निश्चित ही आप धार्मिक भी होंगे, धर्म कर्म के कार्यों में बढ़ चढ़कर हिस्सा लेंगे, ये चीज दान पुण्य से संबंधित चीजों में अच्छा दिखाता है ये लोग। ऐसे लोग अगर अपने जीवन काल में बिजनेस करें तो बहुत बड़ी सफलता हासिल करते हैं। अब किस उम्र में करते हैं वो आपको अपनी भाग्य की लकीर देखनी है, ठीक है ना। और धन की, धनी किस उम्र में होंगे ये भी भाग्य की लकीर कहती है। अगर आपकी भाग्य की लकीर जो ये शुक्र पर्वत है और जो ये चंद्र पर्वत है, ठीक है ना, इसके ज्वाइंट से यहाँ से शुरू होकर के साफ सुथरी और कहाँ जाए, ये मिडिल फिंगर के नीचे जाए, सीधी शनि पर्वत तक जाए और दोनों हाथों में हो, पतली हो, लेकिन इस मिडिल फिंगर को पार न कर रही हो, इस बात का ध्यान रखना। मिडिल फिंगर को क्रॉस न कर रही हो तो निश्चित तौर पे आपका भाग्य उदय हो जाएगा 20 से और 22 वर्ष के बीच में, ठीक है ना। आप अपनी सफलता प्राप्त करना शुरू कर लेंगे 20-22 वर्ष के बीच बीच में, ठीक है ना। अब यदि ये चिन्ह है, ठीक है ना, और आपकी जो है मणिबंध की जो लकीर है कहीं ना कहीं जो है ये मणिबंध की लकीर है और ये यहाँ से यहाँ से शुरू हो रही है, तो निश्चित तौर पे 28वें वर्ष के बाद से आप अपने जीवन काल में भाग्य आपका साथ देने शुरू कर लेगा और जबरदस्त सफलता की आप प्राप्ति करेंगे, धन की स्थिति आप अच्छी हासिल करेंगे। अगर आपकी हथेली में भाग्य की लकीर नहीं है, सपोज भाग्य की लकीर नहीं है और ये रेखाएँ हैं या नहीं है, लेकिन ये तो होना जो बहुत ज़रूरी है, ठीक है ना। लेकिन अगर आपके हाथ में दो या तीन कलाई की रेखाएँ हैं लेकिन वो कमज़ोर कमज़ोर दिख रही है, तो ऐसी स्थिति में आप 36 साल के बाद सफलता प्राप्त करना शुरू करेंगे और धन का बहुत अच्छा संग्रह करना शुरू करेंगे। अब हम जो है एक लक्षण और है, तीसरा लक्षण, उस पे जाते हैं। ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे ये अंगूठा है आपका और इसके नीचे का जो ये भाग है इसको हम कहते हैं वीनस का माउंट। ये इसी प्रकार से जैसे इस हथेली में ठीक इसी प्रकार से सुंदर हो, उभरा हुआ हो, इसमें इस प्रकार से जो है कोई जाल नहीं बन रहा हो रेखाओं से, साफ सुथरा हो, इस प्रकार से वर्टिकल रेखाएँ हो तो ये बहुत अच्छी हैं। जैसे इस हथेली में है ना वर्टिकल रेखाएँ हैं, ये बहुत अच्छी हैं। अगर नहीं भी हो तो कोई बात नहीं, दो चार भी हो तो, लेकिन इस प्रकार से सुंदर उभरा हुआ हो।
ठीक। और ये इंडेक्स की फिंगर है, इसके नीचे का जो ये भाग है ये भी इसी प्रकार से सुंदर हो, पुष्ट हो, जैसे इस हथेली में है। और साथ में यहाँ पे जो सूर्य है उसका जो भाग है ये भी इसी प्रकार से सुंदर हो, लेकिन इस तरह से रेखाएँ काट नहीं रही हो एक हिसाब से, जैसे इस हथेली में काट रही हो ऐसी ना काट रही हो, ठीक है ना, दूषित ना हो, बहुत ज़्यादा लकीरें ना हो। और यहाँ पे इस प्रकार से एक स्वतंत्र मन स्पष्ट और स्वतंत्र त्रिभुज बन रहा हो सूर्य के पर्वत पे, ये लक्षण होते हुए, तो ये निशान निश्चित ही ये साइन आपको बहुत ज़्यादा बुद्धिमान बनाता है। ऐसे लोग आपने देखे होंगे, कला के पारखी और सिद्धहस्त होते हैं। और सूर्य पर्वत पर इस निशान का बनना, इस निशान का होना व्यक्ति को करोड़पति बनाता है। ये लाखों में नहीं खेलता है, ऐसा व्यक्ति करोड़ों में खेलता है, ये निश्चित है, ठीक है ना। और ऐसा व्यक्ति अगर पैतृक रूप से निर्धन है, आर्थिक संपन्न नहीं भी है, तो भी अपने जीवन काल में अपनी प्रतिभा के बल पर अधिक धन और बड़ी प्रसिद्धि को ये लोग कमाते हैं। अब आपकी हथेली में है लेकिन आपको उम्र का पता नहीं चल रहा है, तो दो तीन चीजें देखिएगा हथेली में। क्या चीजें देखिएगा? अगर आपकी हथेली में इस प्रकार से अंगूठे में जो है ये कुबड़ है, बुद्धिमान तो आप हैं, अच्छा समय तो आप का आएगा लेकिन लेट आएगा। ऐसे लोगों के जीवन में अड़तीसवें वर्ष से सफलता की स्थिति शुरू हो जाती है, जो बयालीसवें वर्ष से बड़ी स्थिति में आ जाती है, और ठीक पैंतालीसवें वर्ष में, क्योंकि यहाँ से भाग्य रेखा चंद्रमा से है, तो पैंतालीसवें वर्ष में इनका पूर्ण भाग्योदय हो जाता है। लेकिन 38 की उम्र से ऐसे लोग सफलता की स्थिति को पार करना शुरू कर लेते हैं, ठीक है ना। उम्र इस प्रकार से देखिए, ऐसा नहीं कि इसके हिसाब से या इसके हिसाब से इन चीज़ों की उम्र नहीं देखी जाती है, यहाँ पे जो स्थिति बनती है उस हिसाब से देखी जाती है। एक बहुत अच्छी चीज़ और बता रहा हूँ, चौथी चीज़ बता रहा हूँ, जरूर देखिएगा। अगर ये हथेली में आपकी लकीर है तो आपके बराबर भाग्यवान और आपके बराबर पैसों वाला शायद ही कोई हो, ठीक है ना। पैसा कई प्रकार का होता है, वो हम कभी चर्चा करेंगे। ये आपका सूर्य का पर्वत है और ये आपका चंद्र का पर्वत है, ठीक है ना। अगर इस चंद्र के पर्वत से इस प्रकार से, जैसे इसमें हल्की दिख रही है, ये रेखा जा रही है चंद्रमा से निकल करके और सूर्य पर्वत पे जा रही है, क्रॉस नहीं कर रही बल्कि यहाँ पे ठहर रही है जहाँ पे मैंने ये किया। यकीन मानिएगा, अगर आपकी हथेली में है तो आप कला के क्षेत्र में, जैसा सिनेमा है, म्यूजिक है, डांस है, पोइट्री है, ऐसे क्षेत्रों में काम करते हैं तो सुपर स्टार बनेंगे ही बनेंगे, यह कहती है। या कई लोग मैंने देखे हैं, ये रेखा है और सोशल मीडिया में भी, जैसे यूट्यूब पे है, अन्य सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म में है, तो भी ये बहुत बड़ी कामयाबी और बहुत अच्छा पैसा अपने जीवन में का, कमाते हैं, क्योंकि ये लकीर जनता से अद्भुत प्यार दिलाती है। अद्भुत। ये रेखा ये भी बताती है कि आप देसी नहीं वरन विदेश तक कीर्ति फैलेगी आपकी, यानी दूर देश तक आपका सम्मान बढ़ने वाला है। ये लकीर प्रैक्टिकल रूप से विदेशों से भी धन दिलाती है, ये निश्चित है। अब उम्र देखने के लिए, जैसे मैंने पहले बोला, हाथ की अन्य चीज़ों को, अन्य स्थितियों को आप देखें, ठीक है ना। अब देखेंगे जितने मैंने योग बनाए बताए हैं इस वीडियो में, बहुत ही शानदार वीडियो है ये, बहुत ही जो है नॉलेजेबल वीडियो है। अब प्रैक्टिकल चीज़ों पे बता बनाया है मैंने। यदि आपकी हथेली में जो चीज़ें मैंने बताई उनमें से एक भी योग बने हैं और सब कुछ ठीक है, लेकिन आप अपने को सफल नहीं मान रहे हैं, फिर इसके कारण हो सकते हैं। या तो आपने अपनी संगत गलत पकड़ रखी है, उस स्तर की नहीं रखी हुई है जो आपका लेवल का हो, या आप अपना कोई करियर शुरू नहीं कर पा रहे हैं। आइडिया तो बहुत है मन में, पर शुरू नहीं कर पा रहे हैं। या तो आप बहुत गलत जगह पर अपने एफर्ट्स डाल रहे हैं, बहुत गलत जगह पर बहुत गलत करियर आपने चूज कर लिया है, ये इसके कारण हो सकते हैं। अब फिर भी सब कुछ आपको ठीक लग रहा है और आप बड़े कन्फ्यूजन में हैं। जब आप YouTube पे या अन्य जगह हथेलियां देखते हैं, निशान देखते हैं, तो आपकी हथेली में प्रॉपर चीज़ें बनी हुई होती हैं, लेकिन ना तो आपको यश मिलता है, ना आपको कीर्ति मिलती है, ना आपको धन मिलता है, ना आपको एक मनपसंद नौकरी मिलती है या मनपसंद व्यापार मिलता है। हो सकता है आपका वैवाहिक जीवन भी अच्छा ना हो, हो सकता है संतान को लेके भी चिंताएं उभर रही हो, हो सकता है कि आपका नुकसान ज़्यादा हो रहा हो, आप जो है कर्जे में बहुत ज़्यादा हो और सारे निशान हैं आपके, तो फिर आपका भाग्य निश्चित तौर पे सुप्त अवस्था में है, सोया हुआ है, उसको आपने जगाना है। और उसके लिए हमारे सामुद्रिक विज्ञान में बहुत अच्छी क्रियाएं दे रखी हैं। क्रियाएं क्यों क्यों दे रखी हैं? क्योंकि हमारा शरीर जो है पंच महाभूतों से बना हुआ है।
और हमारा शरीर में अष्टचक्र मौजूद है, पांच ज्ञान इंद्रियां हैं, पांच कर्म इंद्रियां हैं, बहत्तर हजार नाड़ियां हैं, उसमें भी तीन प्रमुख है, सुषुम्ना नाड़ी, ठीक है ना, और चंद्र नाड़ी, आप जो ईड़ा पिंगला जिसको कहते हैं, सूर्य नाड़ी और चंद्र नाड़ी, ईड़ा पिंगला भी कहते हैं उसको, और सुषुम्ना नाड़ी, ये प्रमुख है। नवद्वार है, इसमें भी ब्रह्मरंध्र श्रेष्ठ है, और पंच महाकोश है, जैसे अन्न कोश है वैसे अन्य कोश भी है। तो इनको सुप्त अवस्था से बाहर लाने के लिए देहो देवालयो प्रोक्तो इसलिए कहा गया हमारे शास्त्रों में। तो इसको ठीक करने के लिए आपको जो है क्रियाएं करनी है और क्रियाओं के साथ ही पराभक्ति की प्राप्ति करनी है, जिससे सिद्धियों की प्राप्ति होती है। और निश्चित तौर पे अगर आप ये कर देते हैं, ये बहुत सुंदर है, बहुत सरल है, रूटीन के हिसाब से करना होता है। अगर आपके कोई मित्र हों या आपके कोई जानकार पंडित जी हों जो हस्तरेखा देखते हों, जो गहराई से देखना जानते हों, उनको ज़रूर अपनी हथेली बताएं और अपने सुप्त लक को जो है जागृत करें और अपने जीवन काल में अपना जो मोटो है आपका, उस लक्ष्य को हासिल जरूर करें। कामना करता हूं आपको वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा। तब तक के लिए नमस्कार।